ंग इस सो इमस में सिस्क्रीट इनल्ड बॉष सिय रिक्षिश्टर लिडिश्टर इस्ञ रिकॉस्ट TU आपेश्ट्र लिडिश्टीटर्र हो इस मेयरे बॉष स्ञुप इस इनल्ड गॉश्टर गोड, इस तरल्ड पोडिक्ष रिस्टर इस प्रिटेर Christina करने से पहले यूई आपके lt network से attach होगा ठीक है so first step क्या होगा you attach with lt network जैसे यूई switch on होगा okay you switch on होगा और first time register क्या होगा यूई सबसे पहले first step क्या होगा युवी attach with LTE Network Attach with LTE Network, और इस का भी call flow हम लेख रहेंगे First of all,craft with LTE Network, ओके So,ल्त नेटक्वर सो क्या मिलेगा? Pn Connectivity इसको मिलेगा, ठільки PDN Connectivity, ठीक है? So, PDN Connectivity में इसको क्या मिलेगा? IP Address, उस टाउम इसको PDN Connectivity के तुरू उस टाइम इसको उस PCO parameter को योज़ करके क्या मिलेगा इसको IP address मिलेगा किश्का IP address of PCSCF, ठीक है? So, LTE attached के थूँ, LTE attached के टाइम पर इसको क्या मिल जाएगा? PCSCF का address, proxy shawl call session control function का address मिलेगा, ठीक है? और इसके दो procedure है, और ये question में बहुत पूछता है interview में, कि PCSCF का address कैसे मिला? आज से 6 मन पहले तो ये 100, out of 100 interview में पूछा जाता था, अभी तो थोड़े down होगे, at 2030 में पूछता है कि यूई को PCSCF का address कैसे मिला? तो actually इसके कितने process है, दो process है, एक PDN connectivity के थुरू, during LTE attach, जब LTE network में attach होता है, because आपको पता है कि LTE network में attach होना क्यों ज़रूरी है पहले, because LTE network, क्या देगा आपको IP connectivity प्रवाइट करता है, to access the IMS network, जब तक IP connectivity नहीं होगी, user IMS network को क्या कर पाएगा, access नहीं कर पाएगा, तो first answer ये, second है कि PCSF आपका address मिला कैसे, IP connectivity तो हो गई user के पास, बट अब PCSF का address कैसे मिला, तो वो कैसे मिलता है PCSF का address, PDN connectivity के थुरू, attach procedure में PDN connectivity होती है, उसी PDN connectivity में क्या मिलता है आपको, यूई को PCSF का address मिलता है, और दूफरा dynamic host processor है, DHCP, एक DHCP processor, DHCP process के थुरू, ठीक है, तो दो इस्टिप है, और दोनों को discuss करेंगी, ये LT call flow में, ठीक है, तो now हम ये assume कर रहे हैं कि UE LT network में attach है, और UE के पास PCSF का address है, राइट? तो, इस SIP network में ये आपका PCSF है, तो, अभी हम ये assume करके चल रहे हैं कि UE LT network में attach है, और इसके पास PCSF का address है, ठीक है, ठीक है, तो step one, दूफरा basic idea क्या है, IMS network में जो आपकी security यूज होती है, वो भी different type यूज होती है, वो different है क्या, यहाँ पर आपको ACA security यूज होती है, ठीक है, आपका security यूज होती है, अभी कौन जोइन होई, प्लीज, अभी कौन जोइन होई, अभी जैस्ट रिटेश्ट, आप बताते हूं, रिपीट करवे गरनातू, राकेश है, ठीक है, तो अब यहाँ पर security, तो first point clear हो गया, कि first क्या होगा, UE-LT network से attach होगा, और हम यह assume कर रहे हैं कि UE-LT network से attach है, और UE के पास PCSYP का address है, तो UE को PCSYP का address कैसे मिला, PDN connectivity के थुरू, using PCO parameter और इसको discuss करेंगे detail में, को दूफरा प्रोसेस है PCSCF का एड्रस क्वारी करने के लिए डीसवीपी का वो हेल्प ले सकता है ठीक है तो यह दो प्रोसेस है PCSCF के एड्रस के लिए और यह इंटर्व्यू में कोश्चन में पूचे जाते हैं अभी UELT नेटवर्क से अटैच है और यहां पर आप QCI 5 यह आपके लिए रिजर्व है आएमस सिगनलिंग के लिए QCI 5 एक डिफॉल्ट वीरर सेट अफ है अभी यूई उसी डिफॉल्ट वीरर का यूज करेगा और रजिस्टर मैसेज सेंड करेगा PCSCF को है आएमस में लेडो सेटिवी यूज होती है एक का का सेट अक डिफॉल्ट केशारव होता क्या एटकेश्णीप करेटीश्ण से और विख और फिरी प् coy यो सो एक्षिली इतेय चैलेंज यो ऐन रिस्पॉंस बेजड ऐसे स्था करते है निवत इतल से यह आपका जो डाइजस्ट यह ऐस सतता हूं है चैलेंज मुस्त डाप दो चैलेंज आ जर्सकांज डेमिस आ और रोकारuan जा पैसे बनाके दो जिस पर हम trust कर सकें तो लाइक उसमें क्या हो है फ़स्ट यह है युई अभी युई को iMesh Network के बारे में कुछ नहीं पता है तो युई एक initial registration message भेजेगा और initial registration message में युई अपना क्या send करेगा एक basic impi and impu इसी initial message में impi and impu and what is impi and impu public user identity and private user identity public user identity and private user identity okay तो यह अपनी identity send करेगा इसी message में तो उसके first registration message यहां पर क्या होगा फेल होगा तो PCSCF आपके register message को आपका registrar कौन होता है basically यह register message कहां जाएगा किस node पर जाएगा तो यह अज़िक को फाइनली हीट करेगा ना तो जैस्ट एक बेशिक वह बता रहें ठीक है और बिलकुल एक बार में फी फाइस्ट क्लियर हो जाएगा ठीक है और रचिस्टेशन को बहुत अच्छे समझे लाएं आप टेस्टिंग में जाओगी या उसमें तो आज और कल दो दिन में यह कंप्लीट हो जाएगा ठीक है सो फोटाक्सी कॉल सेकन कंट्रright स्ब्सुंट को मिल लेते हैं ठीक है और आइसे समझो क्यों इसको मैसा क्यों बोलते हैं होम नेटवर्क यह कॉंसेट क्या है और क्यों आया है कि इसको अभी आप ऐसे समझ लो बखिए रोमिंग टाइम और बताएंगे लाइक देखो आप यह यूई हो ठीक है और यह आपको पता है first point of contact क्या होता इमेश नेटवर्क के लिए PCS CF ठेक है PCS CF आपको क्या होता है first point of contact होता है सो PCS CF आपका वीश्टेड नेटवर्क में हो सकता है बट I C C C F and SCCF यह always किसमे होंगे home network में, किस में होंगे आपकी ICSCF and SCSCF किस में होंगे, always home network में होंगे home network, इसको अभी के लिए आप ऐसा समझो, कि like आप Delhi में हो, ठीके मैं user हूँ UP का, ओके मेरा home network क्या है UP मैं home network की जो है UP ठीके बट हमारा जो अभी मैं चला गया हूँ, डेली तो obviously डेली जाओंगा, तो डेली के PCSCF पर मैं send करूँगा request, ओके फिर डेली का PCSCF मेरे home network के पास जाएगा, कि मेरा home network का है तो ये हमारा wasted में है इसको हम wasted मानके चलते हैं बट जरूरी नहीं कि हर टाइम wasted हो, लेकिन एक terminology इसको बन गई है, कि ये किसी भी network में हो सकता है, PCSCF आप home network का use करो, और wasted का, यानि अगर किसी अधर city जाओगे, किसी अधर state में, किसी अधर cluster में जाओगे, other network में, तो आप वहां का proxy SCFC यूज कर सकते हो, बट home network जो होगा, यानि जहां आप registered होगे, registered तो आप UP में ही होगे, यानि यह हमेशा कहां कराएगा, home network कराएगा, ठीक है, यानि यानि डेली का बन्दा मुंबई चला जाएगा न, PCSCF तो मुंबई का use करेगा, ठीक है, बट SCSCF कहां का use करेगा, डेली का ही use करेगा, ये बात ध्यान दखे, रोमिंग में इसको explain करेंगे, ठीक है, by the way, रोमिंग में किया था, रोमिंग second या third time ही पराया था, इस भार उसको और थोड़ा सा लाएगा, ठीक है, ये point यानि यादक विस्टेट और home का क्या मतलब है, ठीक है, home network में, जहां पर use registered हो रहा है, वो home network, विस्टेट network भी आपका home में हो सकता है, बाटेगे terminology है, ठीक है, सो PCSCF के पास क्या होता है, proxy call session control function आपको एक dna square करता है, ठीक है, home network के लिए dna square करता है, DNS query, अब ये बड़ा confusion है, कि DNS query क्यों कर रहा है, है तो एक ही network में, एक ही box में बंद है, राइट ना, हो रहा है question, अरविन, ये आपका DNS server है, ये फिस्ट ये करेगा DNS query, बगल में है, तो इसको भेद देना चाहिए, DNS query क्यों कर रहा है, तो देखो DNS query क्यों कर रहा है, ये आपका हुआ DNS query से response आएगा, so register message में, register message में क्या गया है, impo and impo, impo and impo, ठीक है, साथ में आपको पता है, first, किसी भी ship message का, जो first line होती है, गो क्या होती है, request URI होती है, request URI, request URI, सभी लोगों ने पढ़ा है, lose routing, stick routing, प्लीज, बोलते रहो आप, जैसे discussion चल रहा है, call flow नहीं, आप इसको समझ लोगों ने पढ़ा है, तो इस register message की request URI क्या होगी important यह है, तो इस register request की जो URI होती है, तो request URI में होता क्या है, मुझे पहले यह बताओ, अधर address होता है, destination का मतलब माइस सिस्का जाएगा, final destination का ना, यानि user, final destination है कौन, तो पीस, पीस जाएगा सब्सक्राइब, यूजर भी है, रजिस्टर कर रहे हैं, किसी user पास ने चाहरा है, हमें network में ही रहना है, हम network से अभी attach होना चाहरा है, SCSF, SCSF, PCSF हो रहा है, यह यह तो SCSF हो सकता है, या PCSF हो सकता है, तो यहाँ पर या तो SCSF, PCSF हो या तो PCSF Card eg. लेकिन PCSF都 लिए the final destination हैं ही नहीं यह तो clear है, यह तो just first event of contact है तब DCSF का इंडरस होना चाहिए और पर देश्का final destination का अच्गेए न मत स्कोई परug However, युई där को का तो यूई के पास हम ही नहीं यूई यूई के पास तो से PCFCF का address है यह भी तो प्रॉब्लम है SCFCF का होना चाहिए आपके हिसाब से आपके एक क्लस्टर में आपके इन होम नेटवर्क में मल्टपल SCFCF है कि मल्टपल तो छोड़ो आपको एक का भी address नहीं पता है आपको सी प्रॉक्सी कॉल सेचन कंट्रोल फंक्शन का address पता है और वह आपका इनिश फाइनल जेस्टिनेशन है नहीं या फाइनल रिसेपेंट जिब जाते हैं न जो रीक्वेस्ट वीवराई में रिक्वेस्ट व्राई तो ओल्वेस अट्टू ओम नेटवर्क सुपीव राई थेक ए लाइक ऐसे आएगा डली एड़ेट जिवू डाट कॉम यह क्या है home network CPU RI क्या है home network सिर्फ अपना हम home network बताते हैं और डोमेन बताते है request नेटवर्क जिनका नेटवर्क अर्विन प्लीज आप म्यूंट रखा को नेटवर्क आप पता नि कौन से टेक्नोलोजी यूज करती है कि मेरी आवाज सभी के वाज आपको क्लियर आती है आप बोलते हो तो बहुत हुशा होता है अच्छा ओके थोड़ा हो लेना वहां के वहां कि अठीक करो टेलका में जिने राफ हो बोल मुझसे रहो आपको साही करना होगा ना तो कोई नहीं है ना है में सुठ रिक्वेश्ट यूराई रिक्वेश्ट यूराई कि इससे हों मैं नेटवर्क शिप ईयूराई सिप यूराई है यहाँ पर प्रॉक्सी कॉल सेशन पर रोल फंक्शन नहीं रजिस्टर मैसेज को रिसीब किया और दूफरा यहाँ पर और वी आपके hyders जाएंगी आपका त्व जाएगा आपका फ्रॉम जाएगा और एक इंक्रेंट फ्रां दोनों में समेंस इंड्रस होगा एक इंड्रस थे इंड्रस करेंगे थे कि आप यह कभी आपने सोचा ही नहीं होगा सो यह होम नेटवर्क से उराई है आपर ठीक है होम नेटवर्क से उराई की साथ प्रॉक्षी कॉल सेशन कंट्रोल फंक्शन रिक्वेस्ट उराई को रिसीब करेगा से अब रिक्वेस्ट को नेक्स्ट सरवर पर प्रोसेस के लिए सेंड करना है यानी प्रॉक्सी कौन होने वाला है अब ही प्रॉक्सी कॉल सेसन कंट्रोल फंक्शन को कुछ नहीं पता है इस home network CPU अउर सपयार आई काई वो क्या करेगा DNS query करेगा क्योंकि उसे PCSEP भूले गा पता नहीं कोन home network है तो उसका वो क्या करेगा इस इसका वो DNS query करेगा इस पर्फॉर्म DNS query to identify the address of home network तो यह DNS server के पास जाएगा DNS query करेगा और इस CPU rice से वो IP address मिलेगा DNS server का काम क्या है? एक FQDN को, filly qualified domain name को FQDN को, क्या resolve, क्या बना देना? IP address, FQDN से IP address है न? तो यह query करेगा, FQDN यहां से क्या आ जाएगा? IP address और home network में जब IP address किसी का आता है तो home network में, जब हम home network में किस node को expose करते हैं? तो expose always किसको करते हैं? ICS से अबको ICS से अबको क्या करते हैं? हम इसा expose करते हैं कि कोई भी request आएगा बाहर से तो ICS से अबको आएगा, right now? तो यह आपके क्या है? यह untrusted जितने भी message हैं वो किस पर आएगे? ICS से अपर So now home network को जब भी हम resolve करेंगे home network से IP address तो address मिलेगा ICS से को Now proxy call session control function forward the register message to ICS से This is your register Okay? Now ICS का functionality क्या है? जो इसका function है, वही functionality यह perform करेगा What is the function of ICS यह? Perform user authorization with the help of HSS और by interrogating HSS यह HSS को क्या बूलता है? कि user का authorization कर लो, right? So it's send यह आपको user authorization के लिए इसको क्या करेगा? PING करेगा User authorization request and user authorization response And second, इसकी functionality क्या है? SCSCF का selection SCSCF का selection करेगा, ठीक है? UAA So SCSCF का selection कैसे करेगा? तो HSS क्या बूलता है? HSS अपने home network में इस home network में कितने SCSCF यूजर हैं Like Delhi Circle में कितने SCSCF हैं और उनकी capabilities क्या है? Like अगर five SCSCF आपके Delhi Circle में हैं HSS क्या बूलेगा? इन five SCSCF की list send कर देगा ICSCF को कि यह first SCSCF है, यह second है, यह third है, यह fourth है और यह fifth ICSCF, यह 5 SCSCF हमारे circle में है, home network में और इनकी यह, यह capabilities है, यहनी HSS, SCSCF की list and capabilities share कर देगा किसको? ICSCF को और साथ में selection SCSCF कैसा होना चाहिए, यह point बहुत important है SCSCF कैसा select करना है? इसका indication यह भी कौन बताएगा, HSS, क्योंकि HSS का है database है, उसको पता है कि subscriber को हमें किस टाइब की services deliver कर देगा So SCSCF selection का criteria क्या होना चाहिए, यह भी बता देगा Like हमने आपको एक list दे दी, excel seat और यह बोल दिया एक काम करो, इसमें जितना 70, कुछ student के list दे दी, और यह बोल दिया इसमें से 70% से उपर जो होंगे, उन्हें को pass करना है, बाकी फोग fail करना है एक यह भी दे दिया कि criteria क्या है pass करने का तो हमने बोल दिया कि इस particular user को कि टाइब का SCCF यह उसकी capability, like ऐसा दे दिया, कि user को lose routing support करने वाला SCCF select करो सो हमने selection criteria भी दे दिया, तो ICSCF इसी list को match करेगा कि SSS ने जो बोला है कि यह capabilities होनी चाहिए उस SCCF में तो इस list में capabilities चिक करेगा और जिसमें maximum capabilities match करेंगी कुछ capabilities होती हैं जो हमारी mandatory होती हैं तो mandatory तो होनी ही चाहिए फिर कुछ capabilities होती हैं जो optional होती है, right? समझ में आ रहा है उसके base पर ICSCF क्या करेगा, SCSCF का selection करेगा next step हम इसको देखेंगी, ठीक है then ICSCF क्या करेगा, forward करेगा register message को SCSCF को यह register message यहां आएगा, okay? one minute प्रेट पुर्ट हमाज़ पुर्पजर तो था उसके समझ यह तो झाल झाल करेगा करेगा और अपनी फंक्शनाल्टी जो है परफॉर्म करेगा और फाइनली यह होगा कि आपके रिक्वेश्ट को इनिशल रिजिस्टर मैसेज को क्या कर देगा यह रिजेक्ट कर देगा तो यहां से एक रिजेक्ट एक्चुली क्या करता है वो चैलेंज करता है वो 401 अनथ्राइज्ट यह एक रिस्पॉंस जनरेट करेगा ठीक है 401 अनथ्राइज्ट और यह बेसिकली क्या होगा फैल हो गया बट इसी के थ्रू इस फैल मैसेज क्यों सेंड कर रहा है यह फैलियर का रिस्पॉंस क्यों आ रहा है इसी फैलियर रिस्पॉंस में यह डाइजेस्ट अथंटिकेशन वो क्या कर रहा है डाइजेस्ट अथंटिकेशन सेक्योर्टी मेकरिजम परफॉर्म कर रहा है यह आएमस अपनी सेक्योर्टी परफॉर्म कर रहा है अभी यह डाइजेस्ट अथंटिकेशन क्या होता है चैल परशनों ठीक है वो इसमें क्या करेगा आपको चैलेंज करता है और फिर यूई इसके भिहाब पर कुछ authentication vectors कुछ OTP generate करते हैं जैस्ट लाइक यूजर आईडी तो यह क्या होता है न अथन्टिकेशन अथन्टिकेशन एलाओ यूजर तो गेट अथन्टिक इटसेल्फ विद्ध सर्वर यूजर खुछ से सर्वर में क्या होता है अथन्टिक होता है कि फिर्ष्ट फआल क्या होता है इसके प्रॉसेस किसे होता है डाइजे स्बॉलिटे का तुर्अ डाइजेस्ट वैलू करता है ठीक। रहे हैं इस इनिशन रिजीश्टर मैसेज ठीक रहर है जो निर्टिकेशन वेक्टर के होंगे वह क्या होंगे इिम्टी होंगzemaz Cocam वर क्या बोलेगा कि यह तो अनथ्राइट परसन है क्या बोलेगा 401 अनथ्राइट तो एक्षिली जो 401 अनथ्राइट है यह क्या है एक चैलेंज है यह क्या होता है यह चैलेंज होता है डाइजिस्ट मेकनिजम को कंप्लीट करने के लिए और इस 401 में जो चैलेंज है उस चैलें मेसज था ठीक है न्युग रजिस्टर मेसज और इस बार आपको उस न्यू रजिस्टर बैसेज में वो पेडाप्व जो यहांपर इमपटी थे फ्र्स्ट रिजर मेसेज में उनके साथ भेजीगा और वो पपैला मीटर जो हमने चैलेंग जो नेटवर्क ने हमें चैलेंज किया था अगर वो चैलेंज हमारे न्यू रजिस्टर मैसेज में करेक्टली है और दोनों चैलेंज हमारे जो चैलेंज है वैसा टास्क यूई ने परफॉर्म कर दिया है यूई ने वैसा ही अथंटिकेशन परफॉर्म किया है तो अभी क्या करेगा Network आपको यहां पर ओके बोल देता है कि आपको ओके बोल देता है कि umpity digest authentication to server. It sent? empty digest authentication to server. Then server send a user name and password in challenge then server send user name and password in challenge. or authentication response then UE sent digest authentication then UE sent digest authentication विदे पॉपुलेटेड वैलूस तू रजिस्टर इट्स तू अथन्टिकेट इट्सेल्फ इन नेटवर्क एक चैलेंज एंड रिस्पॉंस बेस्ट डाइजेस्ट अथन्टिकेशन एक मेकनिजम है ठीक है क्लियर है इस डाइजेस्ट अथन्टिकेशन को परफॉर्म करने के लिए यह क्या हुआ जैलेंज हुआ अब इसके चैलेंज के बाद वह टास को जो है जो चैलेंज मिला है यूँँए उस चैलेंज को कंप्लीट करेगा उस टास को कंप्लीट करेगा जान फिर न्यूर्जिस्टर से और ये रेजिस्टर मैस से अभी क्या होगा सक्सेज हो जाएगा सेकेंडर टैंप्ट में यह सक्सेज होगा 200 ओकी यह आपका 200 टोकी हो जाएगा और आपका इंतियाल रजिस्ट्रेशं सकेज हो जाएगा और आपको वल्टी नेट्वर्क तो करेगा और साथ में क्या होगा इसके बाद आपका किस में रजिस्टर करेगा टास्मी ठेलिफ़ोनी 이걸 सर्वेर में करेगा वह डवार्धूर्टी तट्रीकिंट तरियश्ट्धीं टीकिंट मैसेज है यूडियार कि यूडियारão बहुत इंपॉर्टेंट थीकर या यह हमारा टोटल प्रोसे महासेश हागा है सो आई होब की चीज़े थोड़ा सा क्लियर हो गई होंगी कि रेजिस्ट्रेशन कॉल में कैसे चलेंगे कोई कुश्चन हो या निश्ट को सेकेंड टाइम में वो जब रेजिस्टर बेजेगा तो डारेक्ली SCSCF के पास बेजेगा नो सफस्क्त है डारेक्ली सेट सांग को नहीं बेज़ेगा कि एससरे करेगा और आड़रेस यूइए के पास अभी भी नहीं है और डारेक्ली किसी को नहीं विसे उसका रीजन क्या है proxy call session control function proxy call session control function record route लगा रख है ठीक है जब यहां register message send करेगा तो proxy call session control function क्या send करें क्या लगादेगाए रिकार्ड राउट ठीक है आप इसको हम bypass करी नहीं सकते हैं ठीक है वो बाइद अब वह डाइट से निकित फ़र्श पॉइंट आपका प्रॉक्सी कॉल सेशन कंट्रोल फंक्शन होने वाला है सो फ़र्श जिस्ट्रेशन जब भी इनिशाल रिजिस्टर मैसेज यहां जाता है तो यह क्या करता है रिकार्ड राउट लगा देता है ठीक ह लोगर कुछ नहीं करेंगे और इसके पास कोई काम नहीं है इसके सिवा इसके पास कोई कामी नहीं है इसके सिवा इसके पास कोई काम नहीं फरजी बैठा रहता है सेलेक्शन और यूजर का जैसे ही मैसेज आएगा इनिशल तो ऑथराइजेशन के लिए बार बार सेल कर देगा ठीक है तो यह टोटल प्रोसेस है और सेस्ट अब भी अपना रिकॉर्ट रूट लगाता है ठीक है तो रिकॉर्ट राउट लगा तो डारेक्ट वो नहीं सेंड कर रहे हैं ठीक है तो दो बाते आधाना की रिकुष्ट राइस फर्स्ट फाल रजिस्टर मैसेज कैसे बोलना है यूज बेजिस्टर मैसेज तो PCS f in ूट रिकॉस्ट राइसेट टू हो नेतवर्क सिप्यों राए इसेट आते मेसेश करना ही यूजिसेटर मैसेज्ट पी सिएफ रिकॉस्ट राइस ए ज्टू हो नौ टुटकर समेह पर्पर्फॉर्ट लिए पर्फॉर्ट यूद्टिफ कि चा यहां पर एक काम और करता है registration message को जो forward करेगा ना तो एक काम और करेगा वो integrity protection flag अभी यहां पर integrity protection नहीं हुआ है हमने कल ही बताय था architecture की टाइम पर जिनको अच्छे से याद होगा functionality में कि PCCF का एक function हो रहे वह function क्या है IPSC IPSC integrity protection flag जो यह जनरेट करते हैं यह IPSC mechanism एक security maintain करता है with itself and UE यह हमने कल देखा था कि यह क्या करता है इट परफॉर्म IPSC between itself and UE IP security mechanism perform करता है ना अब यह IPSC mechanism होता क्या है जरा यह भी देख ले सब्सक्राइब ना तो अभी तो आई-पी से कुछ हुआ है नहीं अभी तो जैस्ट इसके पास आइडरेस था इसने बस अपने मन से registration message send कर दिया अभी कोई initial registration process का कुछ भी step नहीं हुआ जैस्ट रजिस्टर मैसेज आ जाए अभी तो IP से complete भी नहीं हुआ है यूई अनुथ्राइजड है यूई अनुथ्राइजड है विकॉज उसमें यह empty parameters पड़े हुए है empty parameters जो challenge आ रहा empty तो वो क्या करेगा इन सब इंपटी parameter को identify करेगा और आईपी सेक तो अभी complete हुआ नहीं तो वो integrity protection flag आईपी सेक flag integrity protection flag इस flag को क्या सेट कर देगा बोलेगा नो कि यह एक रेट कलर का फ्लैग लगा दिया इस registration message में और दिक्कत हो गई दूर से लग रहा है कि यह अनत्राइश्ट परसन है समझ रहो initial registration message में यह होता है PCSF जब फारवर्ड करेगा तो वो IP सेक flag integrity protection flag को क्या सेट कर देता है नो पर और जब यह new registration message send करेगा तब तक IP सेक भी complete हो चुका होगा और आपको पता है न वो challenge यूई ने चैलेंज भी complete कर लिया है तो अभी जो पैरामिटर अथन्टिकेशन पैरामिटर इंपटी थे अभी उसमें कुछ values होंगी नहीं तो अब देख लेका तो new registration message में क्या बोलेगा जो new registration मैसेज जाएगा उसमें इसको किस पर सेट कर देगा इंट्रीगेटिव प्रटक्शन फ्लैक को यस पर ठीक है तो यानि न्यू रजिस्टेश्टेश्ट यह कुश्चन भी बहुत पूचता है कि फास्ट रजिस्टर मैसेज और सेकेंड रजिस्टर मैसेज में क्या डिफ्र मैसेज में डीक होता हुं यह रजिस्टर मैसेज यह कि यूई शी सेंड कर रहा है उसमें क्या डिफ्रेंस क्या एंटिव ने पहला इन दोनों में i não कि कि किसका डिफरेंसД कि न कि यहां पर चिरी और यहां पर पॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉउट यहां पर ऐनौ hade इनुट कि पॉपॉपॉपॉपॉपॉड खि recursos ी सबसक्तों है हुपॉपॉपॉ invented बताएंगे उसमें नॉंस में किसका longtime शनर्ट ग होन सब्क्राइब अध्या प्रणी फिजू इनन का कि न नंस क्या होता है ए नंस आपकी बशार्णी से नंबर वन नंबर वन्स कि न मतली वहीँ आपको हमने चैलेंज किया है आप भेजो ओटीपी टाइप मां डाइजेस्ट अथांटिकेशन जैसे होता है तो नंबर वन सो फर्स्ट रजिस्टेशन मैसेज आपको क्या होता है इंपटी नॉन्स वही है यह यह सेम वही है तो कन्फूज नहीं होना जो आप लोग सोच रहें बिल्कुल यह वही है डाइजेस्ट वाला ही है जो चैलेंज कंपलीट करके हम भेज रहे न तो चैलेंज मे क्या है इस में नॉनस है और कुछ हमारी मनन फेक रिस्पोंस होते है जो टास्क मिला है बने कंपलीट क्या जया है और हिम्पटी नौन्स होते हैं फिस्टर मैसेज में क्या होते हैं इमपटी नौनस देख हैं तू जह किया करeगा इंत्रिगर्टब प्रटandal फिर व्यवली और गश्टरक्राल हो जाएगा सो देखो क्या होता है Integrative Protection Flag में यह UE है और यहां पर सिर्फ हम PCSCF को ले रहे हैं ठीक है तो यह IP से complete कैसे होता है between UE and PCSCF This is UE PCSCF So first of all जब first registration message send करेगा PCSCF को UE तो इसमें क्या send करेगा इसमें क्या क्या send करेगा तो इसमें एक इम्पू जाएगा क्या send करेगा अपनी MP and इम्पू पब्लिक यूजर अइटिट्री प्राइवेट यूजर अइटिट्री ओके एंड सेकेंड यह और क्या send करता है क्लाइंट एंड सर्वर पोर्ट तो यह अपना क्या send करेगा क्लाइंट पोर्ट और क्या send करेगा सर्वर पोर्ट क्लाइंट पोर्ट क्या होते हैं जो रिक्वेस्ट जनरेट करते हैं सर्वर पोर्ट कौन होते हैं जो रिस्पॉन्स एक्सेप्ट करते हैं आप बैंक में जाते हो ना तो बैंक तो एक ही है वो पोर्ट तो आपको एक ही है बैंक तो एक ही है बस एक्चली उस बैंक के जब अंदर आप जाते हो तो क्या होता है कि डिपॉजिट औन विड्रॉल काउंटर्स अलग होते हैं तो क्लाइंट पोर्ट एंड सर्वर पोर्ट सेंड करेगा ओके हर एक क्लाइंट सेंड करते हैं यूई ने अपना सेंड किया PCCF जब यह 401 अनथ्राइव यहां से होके आया है न यहां से तो PCCF क्या करेगा वो भी Еघ to one अनथ्राइव रिस्पॉनस, इसको फारवड करेगा इसको जब यह फारवड करेगा ठीक है बोलते टाम लिखने में पता नहीं बहुत प्रावल्ब्ट होती है ठीक है कोई मिस्टेक हो तो उसे एग्नोर करें ठीक है इस रिस्पोंस में Sun bank PCCF अल्सों जेंद defending क्लाइंट त्टिक है अपना क्लाइंट एंड सर्वर पोर्ट यह भी संड करेगा यूजर को क्लाइंड पोर्ट एंड ज्रवर पो यह सब याद रखना ठीक है कल पूरा कॉपी करके नोट साज ही सेंड कर देंगे सो कल हम फॉस्ट पूरा पारामीटर लेबल पर देख लिए तो पीचेस्ट यप अल्सों सेंड इट्स क्लाइंट एंड सर्वर पोर्ट इन फोर जीरो वन अनुट्राइज रिस्पॉंस याद रखना इसे ठीक है यूई ने कप सेंड किया था इनीशाल रिजिस्टेशन मैसेज में फर्स्ट रिजिस्टेशन में और पीचेस्ट अपना अभी क्या है इसी के बेश पर इन ही पोर्ट के बेश पर तो हम यह एक्जामपल लेते हैं ऐसा कि यह यूई का क्लाइंट पोर्ट है और यह पीचेस्ट क्लाइंट पोर्ट है यह सर्वर पोर्ट है ठीक है तो आईपी सेक एस्टेवलिस कैसे होता है वो देखो यह क्लाइं पोर्ट है यहीं सर्वर पोर्ट है और पैरामीटर लेवल पर आईपी सेख हम आपको नहीं बता पाएंगे वो यूई साइट का वो है हमने उसके कभी काम भी नहीं किया और हमें ज्यादा आइडिया भी नहीं है बट उसका जो मेकानिजम है वो बता दे रहे हैं और वो more than sufficient है उससे ज्यादा किसी को आये का नहीं वो आपका इंटर्व्यूर हो और कोई भी हो जो उसने भी काम किया है उनली वही जान सकता है ठीक है और बाइदवे उतना more than sufficient है तो यह client port है server port है और यहाँ पर भी आपका यह server port है PCSCF का और PCSCF का client port है तो PCSCF की functionalities है कि यह क्या करता है इत मेंटेन security mechanism बेट्विन इटसेल्फ एड यूई अपने और यूई की बीच में security mechanism और different stages पर वो security आई और उसमें से एक stage क्या है आई-पी से इंट्रिटी प्रटेक्शन फ्लाइग इंट्रिटी प्रटेक्शन सिक्योर्टी जो है mechanism इंट्रिटी प्रटेक्शन मेकनिजम आई-पी से प्रफॉर्म करता है आई-पी से और यह आई-पी से प्रफॉर्म क्यों करता है उसके लिए हम सेक एग्री पारामीटर सब नोट करते चलो ठीक है इसको उसमें देखना रिकॉर्डिंग में नोट कर लेना कॉपी पे ठीक है प्रजमोहन आपके बैच में कोई ब्रजमोहन आया था ना उस्टाइम यह पहले कोई आया था दो महिने बरबात करके तब वापस आते हैं ठीक है शेक एगरी पैरामीटर क्यों होते हैं शेक एगरी हीडर क्यों होते हैं यूज टू निगोशियेट सेक्योर्टी एग्रिमेंट बिट्विन क्लाइंट एंड सर्वर ठीक है नोट कर लो इसे रजिस्टर मैसेज मिलेगा और आज ही रजिस्टर मैसेज हमारा यूट्यूब पर सभी लोग देखना हमने उसमें कुछ पैरामीटर को हीडर को डिसकस किया है और उससे ज्यादा यूट्यूब पर हम डाल नहीं सकते थे ठीक है कि उतना आप देखो कि बहुत सब्सक्राइब जो हीडर होता है ना इस्टिव यूज टू निगोशियेट सेक्यूर्टी एग्रेमेंट बिट्वेन क्लाइंट एंड सर्वर और यह एक्चुली एक्चुली थ्री स्टेजेस में होते हैं इनका जो अब्जेट थ्री अब्ज अगोशियेट करता है हमने बोला ना कि शिक्यूर्टी इटिव यूज टू निगोशियोटी एग्रेमेंट बिट्विन क्लाइंट एंड सर्वर यह नि अगर यह क्लाइंट है इसको डील कर रहे हैं और इसको हम सर्वर डील कर रहे हैं तो सेक एग्री हीडर कैसे काम करता है यह तीन स्टेज में काम करता है एक क्या काम करता है सेक एग्री याद रखना जो हमने भी डेफिनेशन बोली उसी टाइप में कुछ बना के आप भी बोल देना यूज टू निगोशिकर कि इसका नोट साहिद में मिल पाए ठीक है जो देखते हैं एक होता है शिक्योर्टी क्लाइंट ठीक है तो आपका शिक्योर्टी क्लाइंट होगा शिक्योर्टी क्लाइंट देन security server jeśli kutsburgistly इसको ignore करिएगा वोलते टाइम हो ना ठीक है security आपको क्या होता है security verify security verify So ये three stages पर शो security ये जो sac agree है ये three stages है insect agree heater जो होता है इसका मतलब यह होता है यानि इसमें first stage three object है से agree काम कैसे करता है first stage में client अपना provide करेगा security mechanism second stage में server बोलनेगा कि यह मेरा है यह मेरा है that means पहले यह अपना client provide करेगा client provide करेगा फिर इसका server provide करेगा then फिर ये दोनों एक दूफरे को क्या करेंगे verify करेंगे security verify के तुरू इसको बहुत अच्छे से समझा देना कोई भी इंटर्वर्ट चूप हो जाएगा पहले बात उसे पता ही नहीं होगा बोलने लगो उसी में डर जाएगा तो यह sec agree का मतलब यह होता है और same procedure हमारा IP sec में होता है ठीके पहले हमारा client प्रवाइट करेगा क्लाइंट को क्या है क्लाइंट जो है जो हमारी requests को generate करेगा कि यह messages हमें secure करने है client port and server port पे जितने भी ship messages हैं इनको IP sec के through हमें क्या करना है secure करना है तो client generate करेगा request तो इनका काउं support receive करेगा server port ना तो यहाँ पर इनका client किसको sec agree देगा server port को फिर इनका client इनके server port को यह हुआ यानि दो mechanism complete हो गए है security client and security server यह mechanism यह object complete हो गए है अभी दोनों एक दूफरे को क्या कर लेंगे verify कर लेंगे तो ऐसे हमारी establish होती ही एक IPsec integrity protection यह हमारा IPsec के थुरू establish हो गया between client and server now अब जो भी message flow होंगे अब जो भी message इस client and server port के बीच में flow होंगे वो क्या होंगे integrity protected होंगे क्या होंगे integrity protected होंगे और इस integrity protected message में अब कोई message आएगा तो PCS safe के पास कोई भी message यहां पर ship message आएगा तो उसको forward करेगा तो उसमें एक flag लगा देगा yes this is a IPsec integrity protected message integrity protected message यानि integrity protection हमारी और UE के बीच में यह एक secured message है protected message है हमने एक secured mechanism बना लिया है IPsec के थू IHOOP समन में आया होगा उन्टभ सब्सोंहाई थैरी देख यह में इन ponieważ कैसum में च थैंसरजब कृ यह सुगाइन धू यह सब्सक्टन यह सब्सक्त्छब यह सब्सक्त्रोंजब में भी सब्सक्टब आब यह 74V